नमस्कार, मैं शिवमंगल। ये वीडियो अपने एक मित्र की जिज्ञासा पर मैं बना रहा हूँ कि जैसे हमारे सभी साथीगण, भाई एवं बहन, जो भी फ़र्स्ट टाइम किसी फ़ंक्शन में, किसी मीटिंग्स में, किसी प्रेजेंटेशन में जाते हैं तो उन्हें जो भी मीटिंग में फेस करना होता है कभी कभी उन्हें अचानक बोल दिया जाता है कि आकर के वो अपने दो शब्द कहें। तो उस समय वो हड़बड़ाते हैं कि अरे मैं जाकर के मंच पे क्या बोलूँगा, कैसे बोलूँगा, उनका हार्ट बीट बढ़ जाता है। तो मैं ये कहूँगा, जब भी आपका आमंत्रण मिला है, उसको सहर्ष पूर्वक उसे एक्सेप्ट करें और ये सोचें कि मैं जिस काम के लिए, जिस वक्तव्य के लिए, जिस संबोधन के लिए आमंत्रित किया जा रहा हूँ, मुझसे बड़ा सौभाग्यशाली कोई नहीं। इसको लेकर के अपने अंदर जो आपकी हार्ट बीट है उसको नॉर्मल करिए और मंच पर जाइए। तो मैं अब शुरू करूँगा मंच पर शुरुआत से कैसे करेंगे अपने वक्तव्य की शुरुआत। तो ध्यान देने की बात है, जैसे ही आप आमंत्रण किया गया है तो जिस परिप्रेक्ष्य में वो कार्यक्रम का आयोजन हुआ है, वो वो परिप्रेक्ष्य आपको मालूम है वहाँ के मंच सज्जा से, स्टेज के माध्यम से और वहाँ पर लगे हुए बैनर्स, प्रचार इत्यादि के माध्यम से आपको मालूम पड़ जाएगा किस अवसर पर आपको बोलने के लिए आपको आमंत्रित किया गया है। तो सर्वप्रथम उस बैकग्राउंड को परिवेश में रखना है, अपने ध्यान में रखना है और सर्वप्रथम मंच पर जाते ही सभी को संबोधित करना है, नमस्ते करना है अपनी भाषा में, सत श्री अकाल, जय भीम, नमस्कार इत्यादि इत्यादि। जो आप सुटेबल वहाँ के परिवेश के लिए, वातावरण के लगता है, उन संबोधन को सभी से संबोधित करेंगे। और उसके साथ में ही आयोजन समिति जी ने जो आपको आमंत्रित किया है उनको धन्यवाद कहेंगे। यदि नाम मालूम है तो नाम के सहित, नहीं तो आयोजन समिति के को धन्यवाद कहना। और फिर शुरुआत करनी है, आप जिन्हें अपना आराध्य मानते हैं, आप जिन्हें सर्वश्रेष्ठ मानते हैं, जिसे अपना आइकॉन मानते हैं कि उनके माध्यम से। तो मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ, जैसा कि आज किसी का विदाई समारोह है, मैं उस उदाहरण पर आपको जो है बताना चाहूँगा। साथीगण जो हमारे चैनल पर इसको शुरुआत करूँ, उसके पहले जो हमारे साथीगण इस चैनल पर पहली बार आए हैं, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आइकन बेल घंटी दबाना ना भूलें, जिससे हमारे जो भी वीडियो आए आप तक पर पहले पहुँचे, सबसे पहले आप तक पहुँचे। धन्यवाद। तो ये आप सपोर्ट कर लीजिए कि मुझे किसी के विदाई समारोह में आमंत्रित किया गया है और मैं मंच पर आया हूँ, तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले उपस्थित साथियों को मैं शिवमंगल का प्यार भरा नमस्कार, सत का सत श्री अकाल, जय भीम, दुआ सलाम। मैं सर्वप्रथम आज के इस कार्यक्रम में उपस्थित सभी साथियों, भाई बहनों, अधिकारियों, समाज सेवियों को नमस्ते करता हूँ और साथ में ही इस आयोजन समिति ने मुझे इस अवसर पर अपना बोलने का समय दिया है, इसके लिए मैं उनको तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, उनका शुक्रगुजार हूँ। आज के इस पावन अवसर पर श्री बाल गंगाधर तिलक, मैं थोड़ा परिवर्तन करना चाहूँ, श्री बाल गोपाल जी का जो इस कार्यक्रम में उनके सम्मान में कार्यक्रम रखा गया है, जो उन्होंने अपना यहाँ पर जो है बहुमूल्य समय दे करके अपने कार्यकाल के दो वर्ष कुछ महीने कुछ दिन बिताए हैं और उसने अपने कार्यकाल के दौरान में जो भी संगठन के लिए, इस संस्था के लिए काम किया लिया है, काम किया है, वो अस, वो समय हमेशा इस समाज के लिए, इस जगह के लिए, इस स्थान के लिए अब स्मरणीय रहेगा। मैं उन्हें एक बार फिर धन्यवाद करता हूं कि उनका कार्यकाल जितना रहा है बहुत ही स्वच्छ, निष्पक्ष और डेडिकेटेड रहा है। इसके लिए यहाँ का उपस्थित जन समुदाय बहुत ही आभारी रहेगा। जब जब कामों के विकास की बात होगी तो श्री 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 का नाम लिया जाएगा। इन्होंने प्रत्येक जनभावनाओं को मन में रखते हुए, नियमों का पालन करते हुए, सरकार की योजनाओं के रूप में अपने कार्य को मूर्त रूप दिया है और जो है जो भी काम किए हैं वो काबिल तारीफ है। जितनी उनकी सराहना की जाए, जितनी उनकी प्रशंसा की जाए, ये बहुत कम है। मैं निवेदन करूंगा कि सर, श्रीमान जी, जिस क्षेत्र में, जिस स्थान पर जाएँ, वहाँ पर भी इसी डेडिकेशन से, इसी लगन से वहाँ का काम करेंगे। वहाँ की जनता इनके सूझबूझ और इनके कार्यों की, कार्य करने की प्रकृति को, नेचर को, कार्य करने के सिस्टम को लाभान्वित होंगे। मैं आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास करता हूँ कि फला सर जो है, जहाँ भी जाएँगे, वो इसी तरह, जिस तरह आज हम उनके सम्मान में ये विदाई समारोह आयोजित किया है, हम सब गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं इनकी गरिमामय उपस्थिति में इतने साल यहाँ पर कार्य करके, उसी तरह जहाँ पर स्थानांतरित होकर के जाएँगे, वहाँ पर भी उन्हें इसी तरह से इस क्षेत्र में कार्य करेंगे और उस क्षेत्र के सभी लोग लाभान्वित होंगे। मैं ज़्यादा समय न लेते हुए मैं एक बार फिर सर को धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने हमारे संगठन के लिए, हमारे संस्था के लिए और पूरे समाज के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे कार्य किए हैं। उनका सहयोग भी हम सबके प्रति बहुत ही सहृदयपूर्ण, बहुत ही स्मरणपूर्ण, बहुत ही सहज रहे हैं। इसके लिए एक बार मैं उनको फिर धन्यवाद देता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि इस आज की इस मीटिंग में, आज के इस सम्मान समारोह में मैं एक बार फिर सर को धन्यवाद देता हूँ और अपनी तरफ से उन्हें आभार व्यक्त करता हूँ। आयोजन समिति को जिन्होंने मुझे बोलने का अवसर दिया, इसके लिए उनको बहुत बहुत धन्यवाद। जय भीम, नमो बुद्धाय, धन्यवाद। जय भारत, धन्यवाद।